काफ़ी सारे बच्चे पढ़ने की कोशिश करते हैं लेकिन नहीं पढ़ पाते टू बी ऑनेस्ट सच्चाई तो यही है। So hi everyone I am Parth I am a final year MBBS student और आज की वीडियो में हम थर्ड ईयर में किस तरीके से पढ़ना है कौन कौन सी किताबें यूज़ करनी है, उन सब के बारे में बात करेंगे अच्छे से डिटेल में। ये वीडियो मैं अपने जूनियर्स के लिए बना रहा हूँ जो मुझसे पूछते रहते हैं कि भाई सर क्या करना है, क्या करना है, और लाइक मैं एक एक को बताऊँ, इससे अच्छा मैं एक वीडियो बना रहा हूँ प्रॉपर और उन सबको मैं शेयर कर दूंगा। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. तो सबसे पहले हम बुक्स के बारे में बात कर लेते हैं, क्या क्या पढ़ना है आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले अगर हम एक जनरल बात करें तो अगर हम पीएसएम की बात करें तो पीएसएम में जो सबसे इंपॉर्टेंट किताब बोली जाती है वो होती है पार्क। कुछ इस तरीके से दिखती है और इसको काफ़ी सारे बच्चे पढ़ने की कोशिश करते हैं लेकिन नहीं पढ़ पाते, टू बी ऑनेस्ट सच्चाई तो यही है। तो अब इसको कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, तो देखो मैंने पर्सनली अगर इसको पढ़ा है तो मैंने केवल कुछ टॉपिक्स ही पढ़े हैं, जैसे कि कोहॉर्ट स्टडी हो गई, केस कंट्रोल स्टडी हो गई, इस टाइप की चीज़ें जो कि समझने वाली थी और मुझे लगा कि मुझे इससे पढ़ के और अच्छे से समझ में आ जाएंगी, जिससे मैं एग्जाम में बेटर कर पाऊंगा। तो जो स्टार्टिंग के एपिडेमियोलॉजी के चैप्टर्स वगैरह हैं वो मैंने इससे पढ़े हैं, उसके बाद मैंने इससे नहीं पढ़ा है, क्योंकि उसके बाद के जो चैप्टर्स हैं वो काफ़ी इन्फॉर्मेशन लेडन होते हैं और उनको एज सच उसमें कोई कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व नहीं होता है, तो उनको पढ़ने की ऐसा मुझे लगता है जरूरत भी नहीं है। पार्क को अगर मैं बोलूँ तो तुम थोड़ा थोड़ा पढ़ सकते हो, कुछ कुछ टॉपिक्स तुम्हें अगर पसंद है, अच्छा लग रहा है तो पढ़ सकते हो अपने थर्ड ईयर के स्टार्टिंग में। फिर आता है सर कि एग्जाम के लिए कौन सी किताब पढ़नी है, तो एग्जाम के लिए जो बेस्ट मुझे समझ में आई वो है अर्पित सर के नोट। तो यूट्यूब में तुम्हें एक Arpit P S M made easy करके एक चैनल मिलेगा, जहाँ पर कि सर ने प्रॉपर लेक्चर ले रखे हैं अच्छे से एग्जाम के तरीके से, जिससे कि हमें एग्जाम में कैसे लिखना है वो उन्होंने समझा रखा है, और उन्होंने पार्क से ही अपने नोट्स बनाए हैं। तो पार्क को ही शॉर्ट फॉर्म में, जिससे कि हम एग्जाम में उसे लिख पाएँ, इस तरीके से उन्होंने बनाया है, जो मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो मैं क्या करता था, अगर मुझे उनकी वीडियो से कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो मैं पार्क से देख लेता था एक बारी, फिर उनके नोट्स देख लेता था, तो मुझे एक आइडिया समझ में आता था कि हाँ भैया अगर पार्क मैं पढ़ता हूँ उसके बाद मैं ये अपनी समरी नोट्स बनाने वाला हूँ जिनको मैं एग्जाम में लिखने वाला हूँ। इसके बाद जो तीसरी किताब है वो है विवेक जैन। तो ये बहुत ज़्यादा चलती है हमारे कॉलेज में, तो काफ़ी चलती थी, तो ये काफ़ी सारे बच्चे प्रेफर करते हैं ओवर पार्क पढ़ने के लिए। एंड ये भी एक अच्छी किताब है, इसमें शॉर्ट में दिया रखा है, टेबल के फॉर्मेट में दिया रखा है चीज़ें, तो इन्हें भी तुम पढ़ सकते हो over the like course of the third year के स्टार्टिंग में और मिडिल में भी। ओवरऑल ये तीनों ही किताबें मुझे काम आती थी जब मैं फाइनल एग्जाम्स के लिए भी प्रिपेयर कर रहा था, यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए, तब तीनों किताबों को मैं साथ में रखता था अपने, और तीनों को मैं एज अ रेफरेंस लेकर के अपनी खुद के नोट्स भी बनाने की कोशिश करता था, और इस तरीके से मेरा काम पूरा रहता। पार्क अगर पढ़नी है तो मेन उसके तुम पढ़ सकते हो, लेकिन याद तुम्हें केवल हेडिंग्स ही करनी है, बाकी उसका मेन थ्योरी तुम याद कर भी नहीं सकते हो और उसकी जरूरत भी नहीं है। तो ये हुआ पीएसएम का। अब पीएसएम के दो पेपर होते हैं, तो इस तरीके से तुम्हें प्रिपेयर करना है। अब जो हमारे शॉर्ट सब्जेक्ट्स हैं ईएनटी, ऑप्थ और एफएमटी, जो थर्ड ईयर में आते हैं, उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले ईएनटी की बात करते हैं। तो ईएनटी के लिए कौन सी किताब पढ़नी है, तो ईएनटी के लिए एक सिंपल सी किताब आती है ढींगरा, दैट्स इट. उसके अलावा मुझे नहीं पता कोई और किताब आती है मार्केट में या नहीं आती है। यही तुम्हारे एग्जाम के लिए भी है, यही तुम्हारे मेन पढ़ने के लिए भी है। थर्ड ईयर में जब तुम आओगे, लेक्चर के पहले तुम इसको पढ़ सकते हो, पोस्टिंग के पहले इसको पढ़ो, और जब फाइनल एग्जाम्स आने वाले होंगे तो जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जैसे सी एस ओ एम हो गया, बेल्स पाल्सी हो गई, ये सब बहुत मतलब ऐसे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक, राइनोस्पोरिडियोसिस, राइनोस्क्लेरोसिस, ये सब मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो ये तुम्हें इसमें मिल जाएंगे आराम से, एग्जाम पॉइंट के हिसाब से भी मिल जाएंगे कि तुम इसमें तुम्हें एक पाँच नंबर का क्वेश्चन लिखना है, बीस नंबर का क्वेश्चन लिखना है, तो इतनी इतनी थ्योरी तुम उस हिसाब से अपने नोट्स बना सकते हो। एग्जाम में एग्जैक्टली कैसे प्रिपेयर करना है इसके बारे में आपको मैं आगे बताऊंगा। इसके बाद आता है ऑप्थेल्मोलॉजी। तो ऑप्थेल्मोलॉजी में भी एक सीधी सीधी सी सिंपल सिंपल सी किताब आती है, खुराना नाम है उसका। अगेन और कोई किताब मैंने नहीं पढ़ी, जहाँ ना मैंने देखी कोई मार्केट में आती है ऑप्थेल्मोलॉजी की, इसी को आपको पढ़ना है साल पर, इसी से आपके एग्जाम का भी काम हो जाएगा। तो इसके बाद आता है F M T, forensic medicine and toxicology. तो इसमें दो किताबें मुझे पता चली जो मैंने दोनों को साथ साथ में रख के पढ़ा है। तो ये दो किताबें हैं, ये एक तो है डेकिल, ठीक है, और दूसरी है एस चांद। जैसे हमारे कॉलेज में मेनली सब लोग डेकिल फॉलो करते थे क्योंकि सबसे पतली और सबसे ज़्यादा मोस्ट कॉमनली यही फॉलो होती है, एग्जाम प्रिपरेटरी मैनुअल भी है ये, तो इसको काइंड ऑफ तुम पढ़ सकते हो एज अ मेन, और साथ साथ में एस चांद भी पढ़ सकते हो। तो अगर तुम मैं, मैं बोलूँगा कि अगर तुम लाइक एफ एम टी तुम पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो थर्ड ईयर में आए आए हो, तो तुम एस चांद पढ़ो, तो वहाँ पर तुम्हें काफ़ी अच्छी अच्छी नई नई चीज़ें और ज़्यादा ज़्यादा अमाउंट में तुम्हें इन्फॉर्मेशन मिलेगी, और साथ में तुम्हें इसमें अच्छे खासे निमोनिक्स मिल जाते हैं जो मुझे बड़े अच्छे लगे कि कोई भी टॉपिक में अच्छे अच्छे निमोनिक्स दे रखे हैं याद करने के लिए। उसके बाद जैसे जैसे एग्जाम पास होता जाएगा तो थोड़ा डेकल डेकल पे तुम शिफ्ट हो सकते हो, थोड़ा तुम्हें डेकल में शॉर्ट में दिया हुआ है, कुछ चीज़ें ज़्यादा ही शॉर्ट में दी रखी हैं तो वो एस चांद से पढ़नी पड़ती हैं। तो मैंने दोनों को काइंड ऑफ साथ साथ में रख के पढ़ा है। अब ये सब तो मैंने तुम्हें किताब बता दी जो मैंने फॉलो करी है, मेरे आसपास के लोगों ने फॉलो करी है। But one thing is there, अगर तुम्हारे कॉलेज में इनसे अलावा कोई किताबें फॉलो हो रही हैं और तुम्हारे दोस्त भी वही पढ़ रहे हैं तो फिर हो सकता है तुम वही पढ़ो, क्योंकि क्या होता है ना कि मैं मेजरली अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर पढ़ता था, तो वो जो किताब फॉलो कर रहे हैं अगर मैं वो नहीं कर रहा हूँ तो फिर मैं उनके साथ पढ़ नहीं पाता था और फिर मेरी पढ़ाई नहीं हो पाती थी। तो इस वजह से मैंने कहीं ना कहीं डेकल भी पढ़ी थी, क्योंकि पहले मैं सोच रहा था एस चांद पढ़ने की, लेकिन जब मेरे सारे फ्रेंड्स डेकल पढ़ रहे हैं तो मुझे भी साथ में उनके अगर पढ़ना तो डेकल ही पढ़नी पड़ेगी। तो इस तरीके से तुम्हें अगर तुम्हारा ऐसा भी है कि तुम दोस्तों के साथ ही पढ़ पाते हो तो फिर अपनी किताबें ही तुम उनके हिसाब से थोड़ा चूज़ करो। मेजरली इंडिया में यही किताबें चलती हैं, बट अगेन थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत चेंज होता है थोड़ी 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 जगह। अब बात करते हैं कि सर आप एग्जाम पे आओ कि एग्जाम में कैसे पास होना है थर्ड ईयर में। तो देखो सबसे पहले तो पीएसएम का मैंने बताया, तीनों किताबें तुम्हारे को साथ में लेके चलनी है। मैरो प्रेप लेटर पीएसएम में काम आएंगे क्या? तो मुझे लगता है कि पीएसएम में तुम्हारा जो स्टार्टिंग के पोर्शन है, जैसे cohort study, case control study और ये सब बायोस्टैटिस्टिक्स, इन पोर्शंस में, इन दो पोर्शंस में तुम वीडियो देख सकते हो। बाकी पोर्शंस में तुम वीडियो देख के भी कोई फ़ायदा नहीं है यूनिवर्सिटी एग्जाम की अगर बात करें, क्योंकि वो यूनिवर्सिटी एग्जाम से नहीं पढ़ा रहे हैं। अगर तुम्हें वीडियोस देखना ही है तो फिर तुम वही अर्पित सर के चैनल पर जाओ, वहाँ पर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जो अपने theory exam point of view से ही उन्होंने वीडियोस बना रखी है, उन्होंने स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की और ज़्यादा अच्छे से वीडियो बना रखी हैं जो एग्जाम में आते हैं, और उन्हीं के ये नोट्स हैं जो तुम्हें पीडीएफ में लाइक हमने तो मिल गए थे और हमने ऐसे कॉलेज में प्रिंट करवा लिए थे मैंने, और ये इस तरीके से नोट्स हैं।
अभी मैंने उनसे बात कर रही थी तो वो बुक अपनी रिलीज़ करने की भी बोल रहे थे कि वो इस तरीके से इनकी नोट्स की बुक रिलीज़ करेंगे। लेट्स सी कब आता है, बट तब तक तुम, मैं कहूँगा कि ये नोट्स को लाइक प्रिंट करा लो और उसके साथ साथ उनकी वीडियो देखो, फ्री ऑफ कॉस्ट में यूट्यूब पर डली हुई है। एग्जाम के लिए उससे बेटर कुछ नहीं है, मेरो प्रेप बेटर कुछ नहीं है उसके सामने। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट है वो मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो भी पीएसएम में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कॉमनली पूछे जाते हैं मेरी यूनिवर्सिटी के, तो वो बहुत ही अच्छे से इंपॉर्टेंट है, और बाकी यूनिवर्सिटी में भी लगभग सेम ही सेम इंपॉर्टेंट मैंने देखे हैं होते हैं, तो वो तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे पीएसएम के। नेक्स्ट बात करते हैं ईएनटी की। तो ईएनटी में तुम मेरो की वीडियो देख सकते हो, वो ज़्यादा प्रेफर्ड है ओवर प्रेप, मेरो की ज़्यादा अच्छे से मैम ने पढ़ाया है। और साथ ही साथ में तुम्हें ऑब्वियसली ढिंगरा पढ़नी है, सिंपल सी किताब है, वीडियो देखो, ढिंगरा पढ़ो और अपने नोट्स बनाते चलो। तो मैं क्या करता था कि जैसे मुझे पता है कि भाई कोई टॉपिक का कुछ मुझे पाँच नंबर में पूछा जाएगा अगर, तो मैं उस हिसाब से उसका पाँच नंबर का एक, एक ना तैयार कर लेता था कि अगर पाँच नंबर में आएगा तो मैं इतना लिखने वाला हूँ। अगर मुझे लगता था कि नहीं ये बीस नंबर में ही पूछा जा सकता है तो मैं बीस नंबर से तैयार करता था। तो इस तरीके से तुम्हें ना अपने एक तैयार करना है मटेरियल कि हाँ भैया ये बुक में तो इतना सारा लिखा हुआ है, लेकिन मुझे इसमें से कितना कितना अपने पास रखना है और याद करना है। ऑप्था में भी सेम है, मैरो की वीडियोस बहुत अच्छे हैं कंपेयर टू प्रेप, तो वहाँ पर तुम्हें लाइक मैरो की तुम ऑप्था के सर की वीडियो देख सकते हो, उत्सव सर हैं। उसके बाद तुम्हें लाइक खुराना पढ़नी है और उससे अपने नोट्स बनाने हैं जो कि तुम्हें लगते हैं। मैंने तो लाइक क्या किया था, खुराना में काफ़ी ज़्यादा वास्ट दिया रखा है और ऑप्था थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ जाता है क्योंकि टर्मिनोलॉजी ज़्यादा है। तो मैंने मैरो के भी नोट्स लाइक मैरो की जो वीडियो में उन्होंने पढ़ा है उस हिसाब से मैंने अपने नोट्स वो भी बनाए थे कि जैसे कि अगर हम देखें तो कंजक्टिवाइटिस के काफ़ी सारे टाइप्स पूछे जाते हैं, एलर्जी कंजक्टिवाइटिस के ऊपर लिखना है या ट्रैकोमा के ऊपर लिखना है, तो मैंने मैरो से मतलब नोट्स बना लिए थे। तो कि ट्रैकोमा में अगर बीस नंबर क्वेश्चन आएगा तो मैं इस तरीके से लिखूंगा, क्योंकि बुक में समझना बड़ा मुश्किल है और बुक में बहुत ज़्यादा दिया हुआ है खुराना में, बट अगेन वो तुम्हें याद करना पड़ता है, हेडिंग तो तुम्हें याद करनी पड़ेगी और खुराने की ही याद करनी पड़ेगी। इसके बाद आता है एफ एम टी। तो एफ एम टी का पर्सनली मुझे टाइम नहीं मिला था पढ़ने के लिए, हमारे यहाँ बिल्कुल इग्नोर्ड था ये, तो डेकल से ही पढ़ा है जो भी पढ़ा है, थोड़े मोटे नोट्स बनाए हैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। एफ एम टी बहुत छोटा सब्जेक्ट है तो लाइक जल्दी हो जाता है, तो फिर भी मैं कहूँगा कि ये दोनों बुक्स हैं, इनमें से नोट्स बनाओ अपने, जो भी क्वेश्चंस तुम्हारे को पता है इंपॉर्टेंट, वो सारी लिस्ट मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इस तरीके से ही करना है, मेनली एग्जाम में पास होना है तो सिंपल सी बात है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो पिछले दस साल के, उन्हें कंबाइन करो, उन्हें कलेक्ट करके प्रॉपर Chapterwise लिख दो कि भैया इस इस चैप्टर में ये ये पूछा गया है, और जो डबल बार ट्रिपल बार पूछा गया है उसे हाईलाइट कर दो कि भैया ये आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। फिर उसके नोट्स बनाओ हर एक क्वेश्चन के, और इसको बिल्कुल रट लो कि ऐसा होना चाहिए कि एक भी क्वेश्चन तुम्हारा मिस नहीं होना चाहिए। जो भी तुमने नोट्स में बनाया है ना उसको बिल्कुल दिल से तुम्हें याद होना चाहिए at the day of exam. बस दैट्स इट, तुम पास हो जाओगे। और यही सब बोलना था। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं किसी और वीडियो में। ऑल द बेस्ट, लगे रहो, बाय।